विराट अपने ओफिस में सई की सोच में खोया हुआ होता है और अचानक वहाँ पाक ही आ जाती है फूलों का एक गुलदस्ता सजाती है और वहीं जब विराट चौंक जाता है उसे वहाँ देखकर और पूछता है कि वो कैसे आई वहाँ पे तो बड़े प्यार से पाक ही बो लंच डेट ही समझे और जैसे ही विराट को एक निवाला पाकी के हातों से खाने वाला होता है वैसे ही सई पहुचती है विराट के ओफिस में एक लेटी कॉंस्टेबिल के साथ एक कम्प्लेंट लिखवाने और विराट तो तयार हो जाता है पर पाकी तुरंद टोक देती ह सई को ये बोल कर कि अभी तो लंच टाइम है और अफिशल काम तो अफिशल समय पर ही होता है ना ये सुन सई गुस्से से चली जाती है और विराट भी पाकी की ये बात से थोड़ा चौंक जाता है अब सई अकेले एक आटो में जा रही होती है जब पीछे से ऐसा लगता है कि एक गाड़ी उसी का पीछा कर रहा है और सई तो अपने ही सोच में डूबी हुई है जब अचानक से पीछे से गाड़ी जोर का धक्का देता है और सई एकदम से आगे सिर के बल गिरती है अब देखना ये है कि आखिर सई क्या बच के निकल पाएगी आक्सिडन से या फिर क आक्सिडन क्योंकि ये एक हाटसा तो नहीं है ये तो एक सोची समझी साजिश है क्या इसके पीछे पाखी का हाथ है सई को रस्ते से निकालने के लिए हमेशा के लिए देखते रहे ये आगे क्या होता है सई और विराट के जीवन में जब विराट को सई की आक्सिडन का पत अबी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और लाइक और शेय कीजिएगा हमारे वीडियो को